Hello everyone, welcome back to Edumathsmentor. तो स्वागत है आप सभी का Edumathsmentor पर। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है angular momentum of a rigid body about a fixed point and a fixed axis. तो एग्जाम में के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में डायरेक्ट यही स्टेटमेंट आ जाती है कभी-कभी कि find the angular momentum of a, या फिर describe about angular momentum of a rigid body about a fixed point and a fixed axis. तो हमें ये सारा आर्टिकल वहाँ पे मतलब रिप्रेजेंट करके आना होता है विद थ्योरी। ये लास्ट में थोड़ी सी थ्योरी भी लिखी है। तो थ्योरेटिकल पार्ट तो ऐसा है, आपको उस आर्टिकल के बारे में जो पता है, आप उसके बारे में जो जानते हो वो आप लिख के आ जाओ, ठीक है। But derivation must be in a right way, मतलब एक अच्छे ढंग से आपको उसको रिप्रेजेंट करके आना पड़ेगा। डेरिवेशन, डेरिवेशन तो मतलब part to point to point चलता रहता है, लिंक होता रहता है पीछे से, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा लंबी नहीं करेंगे वीडियो को, फटाक से करते हैं। तो इससे ऊपर वाला जो आर्टिकल है वो मैंने लास्ट वीडियो में करवाया था, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है वहाँ से क्लिक करके देख सकते हैं। अगर आपने लास्ट आर्टिकल नहीं देखा है तो आप इस लास्ट लेक्चर को देख के आएँ और फिर इस लेक्चर को देखें तो पढ़ने में मज़ा आएगा मस्त, ठीक है। तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हमने क्या किया, वही सारी कंस्ट्रक्शन जो हम स्टार्टिंग में करते हैं। तो जो हम अब Angular Momentum निकालना चाहते हैं किसी Rigid Body का, तो हमने कोई भी Rigid Body कंसिडर कर ली। Let a rigid body rotate about an axis, एक एक्सिस कंसिडर कर लिया, वो उस एक्सिस के अबाउट रोटेट हो रही है थ्रू ए फिक्स्ड पॉइंट। तो जो जो दोनों चीज़ें वो हमने कंसिडर कर ली, about a fixed point and fixed axis. तो वो दोनों हम चीज़ें लेके चल पड़े और फिक्स्ड पॉइंट ओ मान लिया हमने origin with angular velocity omega, ठीक है। तो ये इसकी एंगुलर वेलोसिटी है क्योंकि बॉडी रोटेट हो रही है, तो जब भी एंगुलर डिस्प्लेसमेंट होती है, आपने थोड़ी सी फिजिक्स भी पढ़ी होगी 12th class में, तो जहाँ पे एंगुलर डिस्प्लेसमेंट होती है वहाँ पे एंगुलर वेलोसिटी काम करती है अपनी, ठीक है ना। और जब अपनी सिंपल डिस्प्लेसमेंट या लीनियर डिस्प्लेसमेंट होती है वहाँ पे अपनी वेलोसिटी काम करती है, सिंपल वेलोसिटी, लीनियर वेलोसिटी, ठीक है। Then the velocity v of P, ये जो पार्टिकल है आपका, उसकी वेलोसिटी और एंगुलर वेलोसिटी में ये रिलेशन होता है, ठीक है ना। हम लास्ट क्लास में पढ़ के आते हैं, v equals to omega into r, यहाँ पे वेक्टर में लिख रहे हैं तो v equals to omega cross r, ठीक है। Where omega is the rate of change of angular displacement, जैसा कि मैंने आपको बताया ओमेगा क्या होता है, चेंज ऑफ एंगुलर डिस्प्लेसमेंट। देखिए मैं थोड़ा सा आपको फिगर से समझाता हूँ। और ये वो फिक्स्ड पॉइंट है जिसके अबाउट आपका ये पी पार्टिकल, देखो जैसे यहाँ पे था ये पी पार्टिकल, ये ऐसे रोटेट होना स्टार्ट कर, ठीक है ना, ये ऐसे घूमेगा, समझ रहे हो ना, ये ऐसे घूमता जाएगा। तो ये एंगुलर, ये इसके ये पहले तो यहाँ पे देखो यहाँ से लेके यहाँ तक आया तो इसमें कितना चेंज हुआ, थीटा का चेंज, ठीक है। फिर ये थोड़ा सा ऊपर गया तो इस थीटा में कितना चेंज हुआ, डेल थीटा का चेंज। तो ये कंप्लीट एंगल मैंने कितना कंसिडर कर लिया, थीटा प्लस डेल्टा थीटा, ठीक है। और इस पार्टिकल की जो डिस्टेंस है वो ये इस पॉइंट से, फिक्स पॉइंट से कितनी है, आर वेक्टर, ठीक है। तो ये सब मैंने यहाँ पे कंसिडर करके आपको मेंशन भी कर रखा है, सब कुछ बता रखा है। ये देखिए omega is the rate of change of angular displacement. तो ये देखो थीटा तो आपकी पहले डिस्प्लेसमेंट थी और बाद में कितनी होगी, थीटा प्लस डेल्टा थीटा, तो चेंज कितना हुआ, डेल्टा थीटा, ठीक है ना। तो रेट ऑफ चेंज, और किसी की भी रेट जब निकालते हैं तो बाय डिफॉल्ट टाइम के रिस्पेक्ट में निकलती है। तो चेंज कितना हुआ था थीटा में, डेल्टा थीटा का, तो ये delta theta upon delta t, तो ये क्या हो जाती है अपनी एंगुलर वेलोसिटी, ठीक है।
And R is the position vector, तो आर इस पॉइंट पी का पोजीशन वेक्टर है। उसके बाद हमें Angular Momentum का फॉर्मूला पता होना चाहिए, ठीक है। और Angular Momentum को डिनोट करते हैं एच से, ये रहा vector angular momentum is denoted by H vector and is given by this, ठीक है ना। तो Angular Momentum का फॉर्मूला क्या होता है अपने पास, linear momentum into perpendicular distance, ठीक है। तो लीनियर, इसी फॉर्मूले के अकॉर्डिंग हम अपना Angular Momentum अब फाइंड आउट करेंगे, क्योंकि हमें आर्टिकल में निकालना ही Angular Momentum है। तो अब इस फॉर्मूले को अप्लाई करते चलेंगे और जो जो चीज़ें आएंगी उनको पुट करते चलेंगे। जस्ट बस कैलकुलेशन वर्क है, सिंपल सा, ठीक है ना, आराम से समझ में आएगा आपको, देखते रहिए बस कंटिन्यूटी में, ठीक है। फटाफट आप स्पीड को बढ़ा के भी देख सकते हैं, कैलकुलेशन वर्क करेंगे हम जस्ट। तो देखिए H vector equals to R cross M V, तो मैंने जस्ट क्या किया, linear momentum into perpendicular distance, तो ये आपकी डिस्टेंस इंटू लीनियर मोमेंटम, ठीक है। और पार्टिकल्स का सभी का लेना है तो समेशन ले लिया हमने, ठीक है ना, समेशन पूरे सिस्टम का लेना है ना, इसलिए क्या ले लिया, summation R cross M V. उसके बाद आर क्रॉस एम, उसके बाद मैंने वी की वैल्यू पुट कर दी, कितनी, ओमेगा क्रॉस आर, ठीक है। तो अब ये देखिए हमारे पास एम कॉन्स्टेंट है तो ये एम बाहर आ गया, M R cross omega cross R यहाँ से, ठीक है। अब ये देखिए आपको वेक्टर ट्रिपल प्रोडक्ट दिख रही होगी, और 12th class में हम, हम एक रिजल्ट याद करते हैं वेक्टर ट्रिपल प्रोडक्ट का, A cross B cross C क्या होता है, ए डॉट सी, लास्ट वाला पहले वेक्टर आ जाएगा ए डॉट सी इंटू में B vector minus A dot B, फिर इसी सीक्वेंस में, ठीक है, ए डॉट बी इंटू में सी वेक्टर। अब डॉट प्रोडक्ट करने के बाद तो वो स्केलर आ जाता है, तो स्केलर की सिंपल प्रोडक्ट होती है वेक्टर के साथ, यहाँ पे कुछ भी डॉट या क्रॉस मत लगा देना कभी भी गलती से, ठीक है। ब्रैकेट के बाहर सिंपल वेक्टर लिखा जाता है बस, वो यहाँ पे भी सीधा वो वेक्टर लिखा जाएगा। तो ये रिलेशन होती है डॉट और क्रॉस प्रोडक्ट के अंदर, ठीक है। तो R cross M V is the moment of momentum, और आर क्रॉस एम वी को, आर क्रॉस एम वी को क्या भी बोला जाता है, मोमेंट ऑफ द मोमेंटम, ठीक है। तो अब यहाँ पे हमने इसकी वैल्यू पुट करनी है, तो ये देखिए अपना ये ए है, ये बी है, ये सी है। तो पहले क्या होता है ए डॉट बी, तो आर डॉट आर, जस्ट ये फॉर्मूला अप्लाई करना है आपको। तो क्या हो जाएगा R dot R into omega minus R dot omega into R vector, ठीक है। अब आर डॉट आर किसी वेक्टर की आप खुद के साथ डॉट प्रोडक्ट करवाते हैं तो वो क्या बन जाता है, उसके मैग्नीट्यूड का स्क्वायर। तो एम ऐसे कैसे एज इट इज, और ये आर का स्क्वायर इंटू ओमेगा, ठीक है, minus R dot omega into R vector, ये सेम एज इट, इसको मैंने स्टार कंसिडर कर लिया इक्वेशन को, ठीक है, क्योंकि हम इसका आगे यूज करेंगे इसलिए मैंने इसको नाम दे दिया। Which gives the vector angular momentum. तो एक्चुअल में हमारे पास वेक्टर Angular Momentum आ तो चुका है, बट हम इस केस को थोड़ा सा फर्दर स्टडी करना चाहते हैं, इसकी वैल्यूज पुट करेंगे और इससे कुछ रिजल्ट्स निकालेंगे कि क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं इसके साथ, ठीक है। अब which gives the vector angular momentum of the rigid body about O, हमारे पास वेक्टर Angular Momentum तो आ चुका, वैसे तो ये आर्टिकल इतना ही है बस, ठीक है ना, लेकिन आगे थोड़ा सा रीड करते हैं इसको और इसके बारे में कुछ जानेंगे, ठीक है, क्योंकि आर्टिकल छोटा मतलब 2 से 3 नंबर में नहीं आएगा आपका, 7 से 8 नंबर में आएगा, तो वहाँ पे आपको पूरा डिस्क्राइब करना होता है। तो देखिए let I J K be the unit vector along the कोऑर्डिनेट एक्सिस, तो आई जे के आपके कोऑर्डिनेट एक्सिस के अलोंग यूनिट वेक्टर्स होते हैं, ये तो फिक्स होता है, ठीक है ना। देन आर वेक्टर क्या हो जाएगा अपना, X I plus Y J plus Z K, ये जो पोजीशन वेक्टर है इसके कोऑर्डिनेट क्या हो जाएंगे, आई जे और K, sorry X I plus Y J plus Z K. उसके बाद डब्ल्यू के क्या हो जाएंगे, W one I plus W two J plus W three K. और एच वेक्टर के क्या कंसीडर कर लिए हमने, H one I plus H two J plus H three K. और इनको हम पुट कर देंगे। ये देखिए ये जो एक्सप्रेशन आ रखी है ना स्टार, इसमें तीन वेक्टर चल रहे हैं हमारे पास, एक तो एच वेक्टर, आर वेक्टर और ओमेगा वेक्टर। मैंने इन तीनों को कंसीडर कर लिया। ये देखिए अब इन तीनों वेक्टर्स की मैं वैल्यू पुट करने वाला हूँ। Then from star we have, मैंने एच वेक्टर की वैल्यू पुट कर दी राइट हैंड साइड में, ये देखो नीचे लिख रखा है एच, सॉरी लेफ्ट में, H one I plus H two J plus H three K. Similar M R square into omega vector था तो मैंने इसकी वैल्यू पुट कर दी, माइनस एम यहाँ पे आर डॉट ओमेगा था, आर और ओमेगा की डॉट प्रोडक्ट और दो वेक्टर्स की डॉट प्रोडक्ट, यानी कि आर और ओमेगा की डॉट करनी है, तो डॉट प्रोडक्ट कैसे होती है, आई आई वाले की प्रोडक्ट यानी कि W one X plus W two Y, Y Y वाले की और के के वाले की प्रोडक्ट हो जाती है, तो डब्ल्यू थ्री जेड, ठीक है। तो ये डब्ल्यू थ्री क्या आ जाएगा हमारे पास, जेड। तो ये आर डॉट ओमेगा है और इन टू में क्या था, R vector X I plus Y J plus Z K. तो मैंने इसको जस्ट स्टार में क्या किया है, पुट किया है तीनों वेक्टर्स की वैल्यू को। उसके बाद हम देखेंगे कि अब दोनों साइड, इधर साइड और ये राइट हैंड साइड में, लेफ्ट और राइट में दोनों साइड वेक्टर्स आ रहे हैं और दो वेक्टर्स को हमने क्या लिख रखा है, इक्वल। अब दो वेक्टर्स सिर्फ एक ही केस में इक्वल हो सकते हैं जब उनके आई के कंपोनेंट आपस में, जे के कंपोनेंट और के के कंपोनेंट तीनों क्या हो, इक्वल हो। तो बारी बारी हम क्या करने वाले हैं, पहले तो सबसे पहले आई के कंपोनेंट दोनों साइड इक्वेट करेंगे, फिर जे के कंपोनेंट और फिर के के कंपोनेंट्स को इक्वेट करेंगे, क्योंकि ये बंदा बोल रहा है कि ये दोनों वेक्टर्स इक्वल हैं, ठीक है। अब इक्वल है तो हमने इक्वेट कर दिया। तो एच वन किसके इक्वल आएगा, ये आई का कंपोनेंट है, इधर आई का कंपोनेंट कौन है, ये रहा summation M R square W one, इसकी अंदर मल्टीप्लाई होगी ना, तो summation M R square W one, तो summation M R square W one minus summation M W one X into X की मल्टीप्लाई होगी, तो ये क्या आ जाएगा एक्स स्क्वायर और क्या आ जाएगा अपने पास आई वेक्टर, ठीक है। जब आप इसके अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको देखो ये कंप्लीट कंप्लीट इसकी मल्टीप्लाई होगी, ये जो है ये कंप्लीट स्केलर क्वांटिटी है, इसकी इस एक्स के साथ मल्टीप्लाई होगी और इनटू में कौन आएगा, आई वेक्टर। तो हमें आई के कंपोनेंट कंपेयर करने हैं तो क्या आ जाएगा समेशन एम ये कंप्लीट इनटू में एक्स। तो ये देखिए मैंने लिख दिया, हम सिर्फ पहले एक बार आई के कंपोनेंट्स कंपेयर कर रहे हैं। तो अब देखिए ये अपने पास क्या आ जाएगा, x के अंदर आप अगर मल्टीप्लाई करवाओगे तो ये आएगा एक्स स्क्वायर, ये आएगा एक्स वाई, ये आएगा एक्स जेड, ठीक है। और आर की वैल्यू क्या होती है आपको पता ही है, आर की वैल्यू क्या होती है, X I plus Y J plus Z K. जब आप स्क्वायर निकालेंगे आर का, यानी कि मैग्नीट्यूड का स्क्वायर करेंगे तो क्या आ जाएगा, X square plus Y square plus Z square, और इनटू में क्या है डब्ल्यू। अब डब्ल्यू के अंदर मल्टीप्लाई कर दीजिए तो डब्ल्यू वन एक्स स्क्वायर आएगा, W one Y square, W one Z square, minus में देखो इस एक्स के अंदर मल्टीप्लाई की थी हमने तो ये क्वांटिटी आ रही है। अब ये देखो समेशन एम और x square into W one और ये वाली क्वांटिटी दोनों सेम है तो ये कैंसिल हो जाएंगी, एक्स स्क्वायर वाली टर्म दोनों में कैंसिल हो जाएगी। यहाँ पे क्या बचेगा, Y square plus Z square into W one और यहाँ पे ये दोनों टर्म बचेंगी, एक्स स्क्वायर वाली टर्म दोनों में क्या हो जाएगी, कैंसिल, ठीक है। सिमिलर जब आप वाई के कंपोनेंट्स को कंपेयर करोगे तो वाई वाली टर्म कैंसिल हो जाएगी दोनों में। सिमिलरली जब आप जेड के सॉरी के के कंपोनेंट्स कंपेयर करोगे तो कौन सी टर्म कैंसिल हो जाएगी, डब्ल्यू वन जेड स्क्वायर वाली, ठीक है ना। तो ये सीक्वेंस है, ये आप याद रखना है, आपको सोल्व भी करना होता है, ठीक है ना, कर भी सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हमने सिमिलरली करके लिख रखा है कि भाई ये सेम चीज़ आएगी यहाँ से, ठीक है ना। तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं और आप सोल्व भी करके आ सकते हैं अगर आपके पास टाइम बचता है तो, ठीक है। तो डब आप ये, ये देखिए आपके पास डब्ल्यू वन तो क्या है, कांस्टेंट, तो बाहर आ जाएगा समेशन से। ऐसे ही डब्ल्यू टू कांस्टेंट है तो बाहर आ जाएगा, डब्ल्यू थ्री कांस्टेंट है तो वो भी बाहर आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको फर्स्ट लेक्चर की नीड होगी, सेकंड लेक्चर की, जहाँ पे हमने स्टैंडर्ड नोटेशंस के बारे में बताया था, ठीक है ना। सेकंड थर्ड लेक्चर में आई थिंक स्टैंडर्ड नोटेशंस में सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, वहाँ से आप जाके देख सकते हैं। तो स्टैंडर्ड जो भी नोटेशंस थी उनमें ये देखो हमने पढ़ा था summation M Y square plus Z square, यहाँ पे एक्स की टर्म नहीं है ना, तो ये अबाउट एक्स एक्सिस आपका क्या है, Moment of Inertia. तो इसकी वैल्यू हमने पुट कर दी जो कि क्या होती है, कैपिटल ए। उसके बाद डब्ल्यू टू बार, अब ये summation M X Y product हो रखी है ना, और किसकी टर्म मिसिंग है, जेड की, ठीक है। तो ये किसके अबाउट है, वहाँ पे तीन टाइप के होते थे डी ई एफ, तो लास्ट वाली मिसिंग है तो ये किसके कौन सा हो गया, एफ हो गया, ठीक है। अब इसमें वाई मिसिंग है तो ये बीच वाला हो जाएगा, यानी कि E, product of inertia about Y axis, ठीक है। तो ये हमने इनकी वैल्यू पुट कर दी, तो हमारे पास एच वन की वैल्यू आ जाती है W one into A, W two into F और डब्ल्यू थ्री इंटू ई। तो ये हमारे पास आ जाता है एच वन। सिमिलरली जब आप एच टू निकालेंगे, दोनों साइड वाई के कंपोनेंट्स कंपेयर करेंगे, जे के सॉरी, तो ये आ जाएगा, और फिर दोनों साइड अगर के के कंपोनेंट्स कंपेयर करेंगे तो आपके पास ये क्वांटिटी आ जाएगी। फिर हमको इसको लिखना है एक मैट्रिक्स के अंदर, ठीक है। तो अब देखते हैं, दस द एंगुलर मोमेंटा, प्लूरल फॉर्म में लिख रखा है क्योंकि तीनों हमारे पास क्या आ गए, कोऑर्डिनेट सॉरी कंपोनेंट्स आगे, angular moment of the rigid body about X axis, Y axis and Z axis. तो ये तीनों हमारी ये एक्स एक्सिस के अबाउट हमने सोल्व किया इसको, ये वाई एक्सिस सिमिलरली लिख दिया और ये जेड एक्सिस, आप चाहें तो सोल्व भी कर सकते हैं इनको, ठीक है ना। तो ये हमने इनको तीनों को लिख दिया, H one S two S three हमारे पास ये आएंगे सीक्वेंस में, ठीक है ना। यहाँ पे तो डब्ल्यू टू पहले आया हुआ है, लेकिन डब्ल्यू वन को पहले लिख दिया, ठीक है ना, ताकि तीनों सीक्वेंस में आ जाए। डब्ल्यू वन का पहले, फिर डब्ल्यू टू, फिर डब्ल्यू थ्री, ऐसे ये भी W one W two W three लिख देंगे इसको। तो ये हमारे पास तीनों आ जाएंगे, A W one minus this minus E W three, और ये सारे पहले डब्ल्यू वन लिख दिए, फिर डब्ल्यू टू, फिर डब्ल्यू थ्री। अब ये देखिए हमारे पास सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस बन रहा है ना, ठीक है। तो हम इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं इन मैट्रिक्स फॉर्म। 12th class से पढ़ते आते हैं हम इस आर्टिकल को, इस सिस्टम को हम लीनियर इक्वेशन मतलब मैट्रिक्स की फॉर्म में लिख सकते हैं, जो कि कैसे, तो फर्स्ट मैट्रिक्स कौन आ जाएगी, H one S two S three column matrix, और सेकंड मैट्रिक्स इन कोफिशिएंट्स की आती है W one W W three के कोफिशिएंट्स की, ठीक है। तो कौन कौन आ जाएगा, ए माइनस एफ और minus E, minus F B और माइनस डी। तो ये सारे कोफिशिएंट मैंने लिख दिए।
उसके बाद W one, W two, W three, ठीक है ना, कॉलम मैट्रिक्स। जब आप इनको सोल्व करेंगे तो ये सिस्टम वापस ये बन जाएगा, ठीक है। अब याद रखने का तरीका देखो, एच टू एच थ्री को अगर आप डायरेक्ट लिखना चाहते हो बिना सोल्व करे पेपर के अंदर, अगर आप ये सिमिलरली करके डायरेक्ट लिखना चाहो तो कैसे लिखना है, देखो इस मैट्रिक्स से याद रखना, ट्रिक बनाई है मैंने एक, वहाँ से याद रखना आप। जो बीच वाला डायगनल आएगा ना वो तो ए बी सी आएंगे आपके, ठीक है। अब देखो इधर से सीक्वेंस स्टार्ट होती है, माइनस डी माइनस ई और माइनस एफ, ऐसे ही डी ई एफ और इधर भी है यहीं से डी ई एफ, ठीक है ना, ये भी डी ई एफ और ये भी डी ई एफ। तो पहले मैट्रिक्स बना लेना, फिर इसको W one W two W three, ये भी W one W two W three, ये W one W two W three, आपके पास एच टू एच थ्री आ जाएंगे आराम से, ठीक है ना। तो आपको याद रखने की भी जरूरत नहीं है, आप इस मैट्रिक्स के अकॉर्डिंग इनको पता कर सकते हो कि ये क्या होंगे, ठीक है। तो ये जो मैट्रिक्स बनी है फर्स्ट मैट्रिक्स कोफिशिएंट वाली, इसको नाम देते हैं कैपिटल जे, जिसको बोलते हैं इनर्शिया मैट्रिक्स, ठीक है। बस यहीं तक हम इसके बारे में जस्ट अब पता कर रहे हैं और कुछ भी नहीं कर रहे, ठीक है। तो इसको बोलते हैं कैपिटल जे, हमने इसको कैपिटल जे मान लिया, और ये डब्ल्यू मैट्रिक्स होगी, और ये क्या होगी अपनी, या फिर ओमेगा बोल लो, ये होगी अपनी एच मैट्रिक्स, ठीक है ना। तो ये M capital H equals to, sorry H vector equals to J into omega. The matrix J is called inertia matrix of rigid body, and this is a operator. Main thing is here, operator which changes the, which changes the angular velocity into angular momentum. ये देखो ये आपकी एंगुलर वेलोसिटी है ना, तो ये आपके पास J जो है ना ये एक ऑपरेटर होता है। अगर आप किसी भी एंगुलर वेलोसिटी को कितनी भी दे रखी है आपको, न्यूमेरिकल भी हो सकता है इसके ऊपर, अगर आप उसको J इस ऑपरेटर से मल्टीप्लाई करवा देते हैं देन आपके पास कौन आ जाता है, Angular Momentum आ जाता है, ठीक है ना। तो ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है। एंगुलर वेलोसिटी को अगर आप Angular Momentum में चेंज करना चाहते हो तो आप इस इनर्शिया मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करवा दीजिए। This shows that the angular momentum vector of a rotating rigid body does not coincide with its angular velocity. Moment of inertia is always क्या होता है अपना पॉजिटिव। तो ये थ्योरी लिख रखी है जो आपको एग्जाम में लिखनी होती है, जो जो आप इसके बारे में जानते हो। उसके बाद इसके जे के बारे में बता रखा है कि elements of J depend on the shape and mass distribution of the body and coordinate system to which they are refer. Coordinate system पे भी डिपेंड करते हैं एक्स वाई जेड पे, ठीक है, जिसमें मतलब वो उनको डिस्क्राइब कर रखा है उसी पे। In fact when a body fix coordinate system is employed in study of angular motion of the rigid body such as missile और a rocket, the elements of J would be a function of time. वहाँ पे वो क्या हो जाएंगे, फंक्शन ऑफ टाइम हो जाएंगे इनके केस में, ठीक है। तो ये सब थोड़ी सी थ्योरी बता रखी है जो आपको एग्जाम में लिखनी होती है, जो जो आप याद करके जा सकते हैं, ठीक है ना, या फिर आप इस आर्टिकल को देख के उसके बारे में थोड़ा सा लिख सकते हैं, ठीक है। तो मेन तो था इसका डेरिवेशन जो आपको एग्जाम में, अ, प्रेजेंट करके आना होता है अपनी शीट पे, आंसर शीट पे अच्छे ढंग से ये फिगर बनाना है, ठीक है ना, कि यहाँ से पार्टिकल ऐसे रोटेट हो रहा है। सो आई थिंक आपको लेक्चर अच्छे से समझ आया होगा। अगर कोई क्वेरी है, डाउट है, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, आपका डाउट जरूर दूर किया जाएगा। और अगर आपको कंटेंट अच्छा लगे तो लाइक करके जाना और शेयर करना जिन जिन बच्चों को ज़रूरत है classical Mechanics के लेक्चर की। ऐसे ही सीरीज़ में लेक्चर्स आते रहेंगे कंटिन्यू, ठीक है। So thank you so much, channel को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.